सब्सक्राइब कीजिए The Perfect Classes चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अबिक आपके चैनल The Perfect Classes में स्वागत हैं डिरेक्ट रेट अफ एजिकेशन जीन सीट आफ डेली की वर्कशीट नमबर 4 डिसकस करें बच्चो यह assessment worksheet है Class 8 की subject social science है 28 September 2021 की worksheet है Read the extract given below and choose the correct answer of question number 1 to 4 नीचे दिएगे इस रोध को दियान पूरवक पढ़िये और दिएगे पिर्शन संक्या एक से चार के सही उत्तरवाले विकल्प के गोले को पैंसिल से काला कीजिए तो इस स्टाट करते हैं Forests are our wealth जंगलों की बात हो रही है ठीक है जंगल हमारी संपता है Plants give shelter to animals and together they maintain the ecosystem पौदे जन्तों को आश्र प्रदान करते हैं और साथी पारी तंत्र को भी यह सुरक्षित रखते है Changes of climate and human interference can cause the loss of natural habitats for plants and animals जलवाईयों में परिवर्तन और मानव हस्तिशेप के कारण पौदर जन्तों के प्राकरतिक आवाज नश्ट हो सकते हैं Many species have become vulnerable or endangered and some are the words of extinction बहुत सी जातियां सुरक्षित अत्वा संकट में हैं और कुछ तो लुप्थ होने के कगार पर है Deforestation, soil erosion, constructional activities, forest fire, tsunami and landslides are some of the human and natural factors which accelerate the process of extinction of these resources तो बच्चे इसमें बता हुआ है कि कुछ तो प्राकरतिक कारण है और कुछ मानविय कारण जैसे वनों को काटना हो गया, मिर्दा परदन, निर्बान कार रहो गया, भूस कलन हो गया जो यह सब मिलकर महत्वपूर्ण, प्राकरतिक संसादनों की जो लुप्थ होने की पिरकिरिया उसे बढ़ावा देते है One of the major concern in the poaching with results इने sharp decline in the number of particular species और आज की जो मुख्य चिंताओं में से एक यह है कि जो शिकार किया जा रहा है उसकी संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है ठीक है, the animals are posed for collection and illegal trade of heights, skin, nails, teeth, horns as well as feathers और यह जो शिकार किया जाता है बच्चों यह किस के लिए किया जाता है यह घर कानूनी रूप से किया जाता है ठीक है, और यह पशों की खाल, चमड़ा, उनके नाखून, दात, और उनके पंखों, और उनके स्टींगों को इखटा करने के लिए किया जाता है Some of these animals are tiger, loin, elephant, deer, black buck, crocodile, rhinoceros, snow leopard, ostrich and peacock इन में से कुछ जन्तु हैं जिनका शिकार किया जाता है कौन-कौन से चीता, शेर, हाती, black buck, magarmach, दर्याई, गोड़ा, हीम, तैंदुआ, शुतुर मुर्ख और मूर है अब कॉशे नमबर वन देखते हैं The cause for the destruction of natural habitat plants and animals are पोधो और जन्तों के प्राकरती कावास नश्ट होने का कारण है Change in climate and human intervention मान वियस्ते शेप भी है और climate में change भी है तो आप seeper निशान लगा देंगे One of the important reason for the depletion of the wildlife is बने जीवो की संक्या कम होती जारी है इसका प्रमुक कारण है Formation of zoo, zoo का निर्मान होना Increase in forest, jungle का बढ़ना ये दोनों ही नहीं है बच्चों तो आप deeper निशान लगा देंगे None of these, इन मैं से कोई नहीं Question number 3 है The man goes for the hunting of wild animal is बने जीवो के शिकार का प्रमुक कारण है Skin, teeth, collection of horns तो इसका कारण है 3 ही है बच्चों ये ठीक है, उपर बताया है न हमें इस पर निशान नहीं लगाएंगे आप deep निशान लगाएंगे All of the above ठीक है, इस पर निशान लगा लीजे deeper Question number 4 है Which of the following is not a human cause for the extinction of natural resources निमले कितमें से क्या प्राकरतिक संसाधनों के लुप्त होने के प्रमुक मानविय कारणों में से नहीं है Poaching, Deforestation, Construction, Activities, Lens Line तो Deforestation Deforestation भी है Human cause, Deforestation हाँ, ये नहीं है, बागी सब ये मनुश्य द्वारे किये जाने वाले कारणों है तो C पर निशान लगाएंगे ठीक है, answer The following question अब देखेंगे इसमें 5, 6, 7 ये 22 marks के हैं 8 और 9 बच्चे ये 33 marks के हैं और ये question number 10 4 marks का है, तो आईए इनके solve करते हैं Question number 5 है, write any two uses of land भूमी के कोई दो पयोग लिखें तो आप लिखेंगे, there are three types of land use are agricultural, transportation and commercial हमने तीन use लिख दी हैं भूमी के क्या कर्शी के लिए, यातियात के लिए और वाडिजे के लिए किया जाता है Question number 6 है, what do you understand by ecosystem, एक और question है इसमें, कि पहला question तो ये है ecosystem साब क्या समझते हैं, पारी तंत्र साब क्या समझते हैं, next question है what is the availability of per capita water in India low तो यहाँ पर what निये why है, तो ये पूछा हुआ है कि भारत में पृतिव्यक्ती जल की उपलब्दता कम क्यूं हो रही है तो इसका अंसर बच्चों हम लिखेंगे an ecosystem is a geographical area where plants, animals and other organisms as well as weather and landscape work together to form a bubble of life तो देखिए पारी तंत्र एक ऐसा भोगोलिक छेत्र है, जहाँ पर पोधे, जन्तु और दूसरे जीव और जैसे कि मौसम भी और भोधरिश्य सब इकटे होकर एक साथ, एक दूसरे के साथ काम करते हैं और जीवन बनाते हैं अब second का question भी इसी में दे देंगे हम the water availability for per person in India has significantly reduced due to expanding population in the country और भारत में पृतिव्यक्ती जल की उपलब्दता जो है वो बढ़तिवी जनसंक्या के कारण कम हो रही है अब next question देखते हैं question number 7 write any two methods for the conservation of wildlife बने जीवों के संद्रक्षन के किनी दो पायों को लिखना है तो देखें यहाँ पर हमने लिख दिया है there are three protected areas which have been established by the government for the conservation of forest and wildlife तीन protected area है जो सरकार के दोआरा इस्थापित किये गए है वन्ने जीवों को और जंगलों को संद्रक्षन के लिए पहला है biosphere reserve बनाए गए second wildlife centuries third national park ठीक है बच्चों आप question number 8 है explain any three factors responsible for the formation of soil आपको मिर्दा निर्मार के लिए उत्तरदाई किनी तीन कारकों को बताना है तो आप लिख देंगे some of the factors responsible for the formation of soil are climate, temperature and vegetation ये कुछ कारक हैं जो मिर्दा के निर्मार के लिए सायक होते हैं जैसे जलवाई हो गया ठापमान हो गया vegetation वनस्पति हो गया अब next water is resource how पानी एक संसाधने कैसे तो इस कहां से लिखेंगे the most significant use of water is to produce hydropower by harnessing its energy तो बच्चों जो पानी का सबसे अधिक महत्वपूर्ण use है वो क्या है विद्धूत उत्पादन करना है ठीक है next ब्रीफ एक्सप्रेइन यानि 4 methods of soil conservation आपको soil conservation के कोई 4 method लिखने है तो आप लिख देंगे 4 methods of soil conservation इसके 4 methods है इसके कौन-कौन से है soil के संद्रक्शन के लिए 1st है contour farming 2nd crop rotation 3rd cover crops 4th है buffer strips तो आपकी worksheet complete होगे ऐसे आप notebook में ये question answer कर लेंगे और अपनी worksheet जो है वो send कर देंगे आज की ठीक है तो अपने group में send कर देना मिलते हैं next video में thanks for watching